Hey guys, welcome back to my channel, this is Pallavi और आज हम बनाने जा रहे हैं चिली पनीर। तो चलिए देखते हैं उसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लगेंगे। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, जिसे मैंने रेक्टेंगल शेप में कट कर लिया है। दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं, जिसे स्क्वायर शेप में कट किया है, और दो शिमला मिर्च है, जिसे मैंने स्क्वायर शेप में कट किया है। अदरक लहसुन का पेस्ट, कॉर्न स्टार्च और चिंग्स का पनीर चिली मसाला लिया है, जिसकी हेल्प से आज हम चिली पनीर बना रहे हैं। पनीर को फ्राई करने के लिए सबसे पहले पनीर पे हम कॉर्न स्टार्च को स्प्रिंकल कर देंगे। चार से पाँच चम्मच इसमें डालेंगे हम कॉर्न स्टार्च और इसको हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कढ़ाई में मैंने रिफाइंड ऑयल डाला हुआ है तीन से चार चम्मच और इसमें हम हमारे पनीर को फ्राई कर लेंगे। तेल गरम हो जाएगा, उसके बाद इसमें हम पनीर को डालेंगे। हल्के हाथों से चलाते हुए पनीर को हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। पनीर को मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, बहुत हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करेंगे। पनीर को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई होने में चार से पाँच मिनट लग जाएंगे और पाँच मिनट के बाद हमारा पनीर बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। बिल्कुल अच्छा कलर आ गया है, गोल्डन ब्राउन। ये देखिए, हमें इस तरह का कलर लाना है पनीर में। चारों तरफ से घुमाकर अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। और ये पनीर हमारा फ्राई होने के बाद उसी कढ़ाई में मैंने अदरक लहसुन और मिर्च का पेस्ट डाला है और इसको दो मिनट के लिए भून लेंगे। जब पेस्ट हमारा भुन जाएगा, हल्का सा ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद उसमें हम प्याज डाल देंगे। और इसे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे।
प्याज को लो फ्लेम पे सॉफ्ट होने तक भुनना है सिर्फ दो मिनट के लिए और उसके बाद हम हमारा शिमला मिर्च डाल देंगे और इसे भी मिक्स करके पाँच से दस मिनट के लिए भून लेंगे जब तक हमारा शिमला मिर्च सॉफ्ट नहीं हो जाता। और इसमें हम डाल देंगे नमक। यहाँ पे मैंने एक चम्मच नमक डाला है और इसे मिक्स करके ढक कर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। घोल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने पानी लिया है, गर्म पानी लिया है और जो बचा हुआ कॉर्नस्टार्च था वो भी मिला दिया है और ये चिंग्स का मसाला मिला देंगे और इसका हम एक घोल तैयार कर लेंगे। ध्यान रहे इसे हमें गर्म पानी में ही मिक्स करना है और अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहें। प्याज और शिमला मिर्च पक चुकी है। अब इसमें हम हमारी फ्राइड पनीर डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे सोया सॉस। यहाँ पर मैंने दो से तीन छोटे चम्मच सोया सॉस डाला है और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो हमने घोल तैयार किया था वो मसाले का, उसे हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। जो कॉर्नस्टार्च बचा हुआ हमने इस घोल में डाला था उसकी वजह से ये ग्रेवी अपने आप थिक हो जाएगी। अगर आपको थोड़ी सी ग्रेवी रखनी है तो इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दें। अगर आपको ड्राई रखना है तो इसे इसी तरह से ड्राई होने तक पका लें। मुझे चिली पनीर में थोड़ी सी ग्रेवी पसंद है, यहाँ पर इसलिए मैं थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ। और इसी तरह चलाते हुए इसे हम पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। ढक्कन को ढक देंगे और पाँच मिनट के बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगी। ये देखिए हमारी चिली पनीर बन के तैयार है।
सो, अगर आप लोग को ये रेसिपी अच्छी लगी है then like this video, leave a comment and subscribe to our channel.